Hello student, welcome to a new video. अपना चैनल सही सही ग्रो कर रहा है, आप भी हेल्प करो अगर हो सके तो, बढ़ाओ सब्सक्राइबर्स, लाइक करवाओ, शेयर करवाओ, क्योंकि इसमें आपका ही फ़ायदा है, इसमें किसी पर्सन पार्टिकुलर का कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आपको लगता हो कि मेरा कोई बहुत लंबा चौड़ा फ़ायदा है, ऐसा कुछ नहीं है, ये बस आपकी वीडियो के लिए ही है कि आपके लिए बनती रहेंगी। अगर मज़ा आना मुझे बंद हो जाएगा तो वही सिंपल सी बात है, मैं क्यों इतने एफर्ट करूँगा, यहाँ बैठ के वीडियो बनाऊँगा। तो ट्राई करो, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करो, सब्सक्राइबर बढ़वाओ। चलो अभी पढ़ते हैं लास्ट टॉपिक आपका 19.7, इसके बाद एक और आर्टिकल आएगा 19.8, जिसमें हम डिजीज़ पढ़ेंगे। आज इस चैप्टर को भी हम ख़त्म कर देते हैं। अभी देखो हमने पढ़ा था excretion. अब excretion सिर्फ किडनी नहीं करती, ठीक है, कुछ और बॉडी ऑर्गन भी हैं जो क्या करते हैं excretion में अपना अपना रोल प्ले करते हैं। जैसे कि other than kidney, lungs, liver, skin also help in elimination of excretory waste. Our lung remove large amount of CO2 approximately 200 ml per minute and also significant quantity of water every day. देखो हम जब सांस छोड़ते हैं, कई बार आपने सर्दियों में देखा होगा, अगर आप शीशे पे अपने सांस को, अ, मतलब टकराते हो, निकाल के मुंह से फूंक मारते हो, तो वहाँ पे वेपर आ जाते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब है, आज सिंपल प्रैक्टिकल है कि भाई आपकी बॉडी से वेपर भी निकलते हैं, वाटर वेपर। तो जब आप सांस छोड़ते हो तो सी ओ टू के साथ साथ वहाँ पे वाटर वेपर भी निकलते हैं। Liver the largest gland in our body, पता होगा लीवर सबसे बड़ी ग्लैंड है। Secrete bile containing substance like bilirubin and biliverdin. Bilirubin और बिलीवर्डिन निकलते हैं along with cholesterol, degraded steroid hormone, vitamin and drugs. ये सारी चीज़ें लीवर से निकलती हैं। Most of these substance ultimately pass out along with the digestive waste. काफ़ी सारा मटेरियल तो यहाँ से जो आपका अनडाइजेस्टेड फूड है उसके साथ पास हो जाता है। The sweat and sebaceous gland in the skin can eliminate certain substance through their secretion. अब पसीना और सेबेशियस ग्लैंड जो होती हैं वो भी क्या करती हैं, कुछ अमाउंट ऑफ कचरे को बॉडी से बाहर निकालती हैं। Sweat produce by the sweat glands, क्या होता है वो वाटरी फ्लूइड होता है जिसके अंदर N A C L, small amount of urea, lactic acid ये होता है, जिसकी वजह से उसमें कई बार स्मेल भी होती है। Though the primary function of sweat is to facilitate a cooling effect. देखो मेन काम क्या है स्वेट का, कूलिंग इफेक्ट है, ताकि गर्मी में हमारी बॉडी एग्जॉस्टेड ना हो, ठीक है। It also help in removal of some of the waste. और ठंडा रखने के साथ साथ वो क्या करता है, आपके बॉडी से कुछ कचरे को भी बाहर निकालता है। सेबेशियस ग्लैंड, ऑयल ग्लैंड वगैरह जैसी होती हैं, eliminate certain substance like sterols, hydrocarbon, waxes through sebum. This secretion provide a protective oily covering for the skin, ठीक है, जो ऑयल बॉडी से निकलता है। Do you know the small amount of nitrogenous waste could be eliminated through saliva too? बिल्कुल, अब हम बार बार स्प्लिट का आउट करते हैं तो भी उससे कई बार कचरा बाहर निकल जाता है।
अब आपका लास्ट है हेडिंग आपकी 19.8, इसको पढ़ लेते हैं। कुछ बीमारियां रहेंगी, डिसऑर्डर हैं कुछ आपके एक्सक्रीटिव सिस्टम के। Malfunctioning of kidney can lead to the accumulation of urea in blood. भाई अगर किडनी प्रॉपर फंक्शन नहीं कर रही है तो बोडिया, बो, सॉरी नॉट है, सॉरी बोडिया नहीं, इट्स यूरिया, यूरिया ब्लड के अंदर क्या हो जाएगा, एक्यूमुलेट हो जाएगा, बढ़ जाएगा। एक कंडीशन कॉल्ड यूरीमिया, उसको क्या बोलते हैं, uraemia, which is highly harmful to many to may and lead to kidney failure. और वो इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कई बार तो कि वो किडनी तक को फेल कर देती है। In such patient urea can be removed by process called haemodialysis. और फिर हीमोडायलिसिस की हेल्प से बॉडी को क्लीन किया जाता है, वो भी हम आपको बाद में बताएंगे कैसे काम करता है। During the process of haemodialysis the blood drained from a convenient artery, एक आर्टरी लेते हैं भाई जो उसकी इंसान की ठीक ठाक सी आर्टरी है, उसको पंप करेंगे एक डायलिसिंग यूनिट के अंदर, जो आपका डायलिसिस मशीन होती है जिसको हम आर्टिफिशियल किडनी भी बोलते हैं। अब blood drain from the convenient artery pump into the dialysing unit after adding an anticoagulant like heparin. Heparin mix करेंगे ताकि खून जमना जाए बॉडी से बाहर आके। The unit contain a coiled cellophane tube surround by the fluid. एक सेलोफेन ट्यूब होती है जिसके चारों तरफ क्या होता है, डायलिसिंग फ्लूइड होता है, और सेम कंसंट्रेशन होती है जो कि आपके इंटरस्टिशियल फ्लूइड में थी। Composition as that of plasma except of nitrogen waste. The porous cellophane membrane, अब उसके अंदर पोर्स हैं वो अलाउ करेगी मॉलिक्यूल को उसके आर पार जाने से, और होगा क्या, नाइट्रोजनस वेस्ट जो है जो कि डायलिसिंग फ्लूइड के अंदर नहीं है, क्या होगा, देखो भाई एक तरफ नाइट्रोजनस वेस्ट है एक तरफ नहीं है, तो वो जहाँ नहीं है वहाँ जाएगा, तो क्योंकि ब्लड के अंदर कचरा है तो वो कहाँ जाएगा, डायलिसिंग फ्लूइड के अंदर। Thereby clearing the blood, और ब्लड हो जाएगा साफ। The cleared blood is pumped back into the vein, और बाद में हम उसको एंटी हिपेरिन, पहले हिपेरिन डाला था ना, अब हम एंटी हिपेरिन डाल के क्या कर देंगे, उसको दोबारा से बॉडी में चढ़ा देंगे। ये क्या होता है, काफ़ी लोगों के लिए वरदान साबित हुआ है, बून है, ठीक है, और यूरेमिक पेशेंट्स के लिए। किडनी ट्रांसप्लांटेशन सीवियर केसेस के अंदर, ठीक है भाई, जब किडनी काम ना ही चलाए तो क्या करना पड़ता है, एक तरीका है जिसको किडनी को बदलना पड़ता है, वो आपका रीनल फेलियर, किडनी ही खत्म हो गई। A functioning kidney is use in transplantation from a donor, donor चाहिए मैच, ठीक है, परफेक्टली क्लोज रिलेटिव हो, टू मिनिमाइज द रिजेक्शन। देखो क्या होता है, ह्यूमन बॉडी जो है ना वो किसी भी फॉरेन पार्टिकल को, किसी भी चीज़ को जो बाहर से आती है उसको रिजेक्ट करती है। तो किडनी तो काफ़ी बड़ा ऑर्गन हो जाएगा, ठीक है, वो तो एक वायरस बैक्टीरिया के ऊपर भी रिजल्ट करती है, शो मतलब कि अफेक्ट अपना असर दिखाती है, तो क्या होगा, काफ़ी मैच करना पड़ता है उसको। Modern clinical procedure have increase the source rate of success rate of complete, मतलब क्या है भाई, आजकल इतनी सारी मेडिसिन हैं, एंटी इम्यूनिटी ड्रग्स हैं जो काम चला देती हैं किसी भी ऑर्गन को इम्प्लांट करते टाइम। रीनल कैलकुली, पत्थर आपने सुना होगा, स्टोन, स्टोन और insoluble mass of crystallise salt, वो भी क्या जाता है किडनी के अंदर बन जाता है, उसको बोलते हैं पत्थरी, ठीक है। ग्लोमेरुलर नेफ्राइटिस, इन्फ्लामेशन, जो आपका ग्लोमेरुलर था वो कई बार सूज जाता है। अब देखो जो हीमोडायलाइजर था वो क्या था, उसको मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ बना के।
देखो एक आपका बॉक्स होता है, ठीक है, इस तरीके का होता है वो, इसमें कुछ ओपनिंग्स होती हैं कोनों पे। अब देखो होगा क्या, यहाँ से अगर हम ब्लड डाल रहे हैं पेशेंट का, ठीक है, आर्टरी से, यहाँ से बनी है सेलोफेन मेम्ब्रेन। ये सेलोफेन मेम्ब्रेन क्या करती है, इस तरीके से निकल गई है। ये अंदर जो थी ये क्या है आपकी सेलोफेन मेम्ब्रेन है, इसके अंदर पोर्स हैं, परमिएबल है ये, ठीक है। ये वेन की तरफ चली जाएगी, ये आर्टरी से आई है। मतलब यहाँ पे अगर पेशेंट लोटा है ना कोई, अगर कोई किसी पेशेंट को लेटा रखा है यहाँ पे, तो उसके हाथ से ब्लड लिया और उसकी वेन में हम इसको डाल रहे हैं, ठीक है। अब ये जो बैकग्राउंड है, ये जो बैकग्राउंड बचा अपना सारा, इसके अंदर क्या है, डायलाइजिंग फ्लूइड है, ठीक है। अब होगा क्या, जो ब्लड की कंपोजिशन है उसके अंदर है यूरिया ज़्यादा या नाइट्रोजनस वेस्ट है, लेकिन डायलाइजिंग फ्लूइड के अंदर वो नहीं है। जब ब्लड यहाँ से पास हो रहा होगा तो नाइट्रोजनस वेस्ट बाहर निकल जाएगा और ब्लड हो जाएगा साफ। अब सिचुएशन क्या होगी कि भाई ये भी भर जाएगा थोड़े टाइम में, तो इसको हम ओवरकम करने के लिए क्या करते हैं, लगातार एक ओपनिंग से इसको डालते रहते हैं, ठीक है, डायलाइजिंग फ्लूइड को, और नीचे उस ख़राब वाले फ्लूइड को जिसके अंदर यूरिया आ जाता है उसको निकालते रहते हैं। तो इस तरीके से क्या होता है, आपका ब्लड जो है वो फिल्टर हो जाता है। इसको हीमोडायलिसिस बोलते हैं दोस्तों। ये था आपका चैप्टर का एंड। अभी चैप्टर हो गया ख़त्म। आई होप आपको पसंद आया होगा। इसके क्वेश्चंस के लिए आप मुझे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हो, नंबर मैं यहाँ लिख देता हूँ। और कोई भी क्वेरी हो तो आप यहाँ पे इजीली मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। This is my number, पहले भी कई वीडियो में दिया है। तो चलो पढ़ो, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। Thank you. जय हिंद, जय भारत।